नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। कन्या राशि 1 जनवरी से लेकर 7 जनवरी 2022 नए साल में खुशी से झूम उठोगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कन्या राशि वाले जातकों के लिए नए साल का पहला सप्ताह, जनवरी महीने का पहला सप्ताह यानी 1 जनवरी से लेकर 7 जनवरी 2022 तक का समय कैसा रहेगा, किस प्रकार से इस नए साल में आपको खुशियां प्राप्त होने वाली है, वो कौन-कौन सी बड़ी खुशखबरी है जो आपको मिलने वाली है और साथ ही कुछ विशेष सावधानियां। इसलिए यदि आप कन्या राशि के जातक हैं तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखेगा, क्योंकि यह वीडियो कन्या राशि के जातकों के लिए बहुत ही खास रहने वाली है। कन्या राशि के जातकों, इस महीने के यानी नए साल के पहले ही सप्ताह आपको कई प्रकार की उपलब्धियां भी प्राप्त होंगी। दोस्तों, कन्या राशि के जातकों, नए साल की जो शुरुआत होगी बहुत ही अच्छे से होने वाली है, सर्वार्थ सिद्ध योग के साथ होने वाली है, कई ग्रहों के राजयोग और धनयोग के साथ होगी, महालक्ष्मी योग भी बनेगा इस सप्ताह। तो आइए सबसे पहले यानी दिन की शुरुआत करते हैं कन्या राशि के जातकों। देखिए, दिन की शुरुआत पौष मास के कृष्ण पक्ष चतुर्दशी तिथि से और अंत शुक्ल पक्ष पंचमी तिथि से होगी और चंद्रमा वृश्चिक राशि, धनु राशि, मकर राशि और कुंभ राशि में गोचर करेंगे, यानी चार भाव सक्रिय रहेंगे कन्या राशि के जातकों। यानी आपका तीसरा भाव, चौथा भाव, पंचम और छठा भाव, चार भाव सक्रिय रहेंगे। सूर्यदेव की बात करें तो सूर्यदेव धनु राशि में गोचर करेंगे और आपकी राशि के स्वामी के साथ बुधादित्य राजयोग का निर्माण करेंगे। 2 जनवरी को जहां सर्वार्थ सिद्ध योग बनेगा तो वहीं महालक्ष्मी योग भी बनेगा चंद्रमा और मंगल की युति के कारण। और दोस्तों बता दें कि जहां तक शनि की बात करें तो शनिदेव इस सप्ताह यानी साल के पहले ही सप्ताह में नए साल की शुरुआत में ही मकर राशि आपके पंचम भाव पे रहेंगे कन्या राशि के जातकों, और कुंभ राशि में देवगुरु बृहस्पति आपके छठे भाव पे गोचरी स्थिति में रहेंगे। राहु वृषभ राशि में रहेंगे भाग्य भाव पे और केतु आपके तीसरे भाव पे रहेंगे वृश्चिक राशि पे। दोस्तों बता दें कि कई प्रकार के राजयोग और धनयोग का निर्माण हो रहा है इस सप्ताह, इसका सीधा लाभ मिलेगा। दोस्तों ये जो ग्रह गोचरी स्थितियां हैं इन्हीं के आधार पर कन्या राशि के जातकों हम आपको बताने वाले हैं कि 1 जनवरी से लेकर 7 जनवरी 2022 तक का समय कैसा रहेगा, किस प्रकार से आप इस नए साल में खुशी से झूम उठोगे, कौन सी खुशियां हैं जो आपको मिलने जा रही है। हम प्रत्येक छात्र, प्रत्येक क्षेत्र के बारे में बात करेंगे। आपका करियर कैसा रहेगा, आपका बिजनेस व्यापार कैसा रहेगा, कारोबार कैसा रहेगा, दाम्पत्य जीवन, प्रेम जीवन कैसा रहेगा, एजुकेशन लाइफ कैसी रहेगी और लव लाइफ कैसी रहेगी, साथ ही पारिवारिक माहौल कैसा रहेगा, पारिवारिक जीवन कैसा रहेगा। तो यदि आप कन्या राशि के जातक हैं तो वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखेगा और साथ ही वीडियो को लाइक करें और हो सके तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर अवश्य करें। तो चलिए सबसे पहले कन्या राशि के जातकों हम आपके करियर और बिजनेस व्यापार की बात कर लेते हैं। देखिए, करियर में आपको जो उपलब्धियां रुकी हुई थी नए साल के पहले ही दिन से आपको जरूर मिलेगी। और खासकर देखिए सबसे इंपॉर्टेंट यह है कि इस सप्ताह के शुरू में 2 जनवरी के दिन सर्वार्थ सिद्ध योग और अमृत सिद्ध योग का निर्माण हो रहा है, जो कि बहुत ही बड़े दुर्लभ योग हैं। इस योग के बनने से कई प्रकार की उपलब्धियाँ प्राप्त होंगी, महालक्ष्मी के योग भी बनेगा और खासकर आपके नौकरी में पदोन्नत के साथ साथ सैलरी में वृद्धि के रूप में बड़ी खुशखबरी प्राप्त हो सकती है। क्योंकि हमने पहले कहा कि नए साल में खुशी से झूम उठोगे, तो कन्या राशि को नए साल में आपको खुशखबरियां प्राप्त होंगी नौकरी में और साथ ही नई जॉब लगने की संभावना बनी हुई है। कन्या राशि को अभी तक अगर आपको नई जॉब मिलने में परेशानी आ रही थी या फिर बार बार आप अप्लाई कर रहे थे और आपकी अप्लाई मंजूर नहीं हो पा रही थी, तो निश्चित तौर पे प्राइवेट सेक्टर हो या फिर सरकारी क्षेत्र हो, आपको नौकरी को लेकर बड़ी खुशखबरी जरूर मिलेगी। कन्या राशि के जातकों, बिजनेस व्यापार में आपका रुका हुआ फंसा हुआ धन प्राप्त होगा, इंपॉर्टेंट कोई डील फाइनल होगी। इस डील के सफलता मिलने से आपकी आर्थिक स्थिति, आपके वित्तीय मामलों में सुधार होगा। लॉटरी सट्टे में भाग आजमाएंगे तो जबरदस्त लाभ होगा। नए साल की शुरुआत से ही आपको गजब के यानी कि आमदनी के स्रोत बढ़ेंगे, धन के नए स्रोत बढ़ेंगे, जो कन्या राशि के जातकों आपके लिए काफी बेहतर बना रहा है। कन्या राशि के जातकों जमीन प्रॉपर्टी का लाभ होगा। यहाँ पर एक जनवरी के शाम से ही चंद्रमा आपके चौथे भाव पे गोचर कर जाएंगे। तो यहाँ पर देखिए आपको दो जनवरी तीन जनवरी के दिन जमीन प्रॉपर्टी का सुख प्राप्त होगा। नए वाहन की खरीदारी कर सकते हैं और नए वाहन के साथ साथ घर की सुख सुविधाओं के लिए वृद्धि करेंगे, कुछ महत्वपूर्ण चीजें खरीद सकते हैं। वैसे भी नए साल में कई चीज़ों की खरीदारी की जाती है। नए साल में गाड़ी वाहन खरीदा जाता है, नए घर खरीदे जाते हैं, जमीन प्रॉपर्टी खरीदा खरीदे जाते हैं और चंद्रमा का आपके चौथे भाव पे आना नए साल पे बहुत ही अच्छा योग बना रहे हैं, बहुत ही दुर्लभ राजयोग बना रहे हैं। जमीन प्रॉपर्टी से लेकर रियल एस्टेट कंस्ट्रक्शन से जुड़े हुए तो लाभ होगा, यानी अनेक प्रकार के लाभ आपको इस सप्ताह मिलने वाला है। तो नए साल का पहला सप्ताह बहुत ही गजब का रहेगा, बहुत ही शानदार रहेगा कन्या राशि को। और खुशियां तो दस्तक देगी, खुशियां कदम चूमती चली जाएगी, सफलता कदम चूमेगी आपकी। हर तरफ से आपको कामयाबी मिलेगी, हर तरफ से आपको लाभ ही लाभ मिलेगा। बिजनेस व्यापार में लाभ होगा, साथ ही साथ साझेदारी में बिजनेस व्यापार करते हैं तब भी लाभ होगा। और यहाँ पर देखा जाए तो आपके पारिवारिक मुद्दे जो अनसुलझे थे वो सुलझते हुए नजर आएंगे, यानी कि आपके लिए बहुत ही अच्छी स्थिति रहेगी। संतान प्राप्ति के योग बनेंगे। चार जनवरी, पाँच जनवरी के दिन और छह जनवरी के दिन आपको संतान प्राप्ति के साथ साथ शिक्षा के क्षेत्र में लाभ होगा, क्योंकि पंचम भाव पे जब चंद्रमा गोचर करेंगे तो यहाँ पर आपको संतान प्राप्ति, शिक्षा के मामले में प्रेम विवाह कर सकते हैं। प्रेम विवाह में काफी मजबूती आएगी। लव लाइफ यानी जो लव पार्टनर है उनके साथ संबंध अच्छे होंगे, बेहतर होंगे। नए साल में कुछ गिफ्ट दे सकते हैं, कुछ तोहफे दे सकते हैं, एक दूसरे से मुलाकात कर सकते हैं और ये मुलाकात आपकी यादगार बन सकती है। एक तोहफे के रूप में कुछ सरप्राइज दे सकते हैं। जीवन साथी को भी आप सरप्राइज देंगे, जीवन साथी आज आप यानी कि आपको सरप्राइज देंगे, चाहे संतान को लेकर सरप्राइज दें या फिर कोई महत्वपूर्ण धन को लेकर कोई महत्वपूर्ण सरप्राइज दे सकते हैं। एक दूसरे के साथ दूरियां मिटेंगी और नज़दीकियां बढ़ेंगी। जीवन साथी के साथ अच्छे माहौल बनेंगे, अच्छे यानी नज़दीकियां बढ़ेंगी। जीवन साथी कंधे से कंधे मिलाकर चलेंगे।
तो कन्या राशि के जातकों, एक जनवरी से लेकर सात जनवरी 2022 तक का जो समय रहेगा बहुत ही गजब और बहुत ही शानदार रहेगा। हर प्रकार से आपको कामयाबी प्राप्त होगी, हर तरफ से आपको लाभ ही लाभ मिलने वाला है। कई महत्वपूर्ण योजनाओं की शुरुआत कर सकते हैं, अनसुलझे मुद्दे सुलझते हुए नजर आएंगे। जो अभी तक आपको कामयाबी नहीं मिल पा रही थी वो कामयाबी आपको मिलती नजर आएगी। यानी कहा जाए तो लाभ ही लाभ आपको मिलेगा इस सप्ताह। लव लाइफ अच्छी रहेगी और पढ़ाई लिखाई के क्षेत्र में भी आपको बहुत ही सफलता प्राप्त होगी। अगर आप कोई कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, इंटरव्यू की तैयारी कर रहे हैं तो लाभ होगा। इंटरव्यू पहले से दे रखे हैं, किसी कंपटीशन की एग्जाम पहले से दे रखे हैं तो उसका रिजल्ट आपके फेवर में आ सकता है। और अगर आपके जॉब कंप्लीट हो गए तो नई नौकरी लगने की उम्मीद बिल्कुल सही साबित होगी। नई नौकरी के इंतजार भी काफ़ी दिनों से कर रहे हैं। कन्या राशि के जातकों, स्वास्थ्य आपका अच्छा रहेगा। स्वास्थ्य में हालांकि आपको थोड़ा सा सात जनवरी के दिन जरूर ध्यान देना होगा, क्योंकि चंद्रमा जब छठे भाव पे जाएंगे तो थोड़ा सा आपको अपने स्वास्थ्य पर विशेष रूप से ध्यान रखें। किसी को ऋण कर्ज ना दे सात जनवरी के दिन। और विशेषकर कहा जाए तो आप अपने विरोधियों से भी थोड़ा सावधानी बरतें। हालांकि इसमें आप प्रत्येक कार्यक्षेत्र में उपलब्धियां प्राप्त करेंगे, क्योंकि नया साल का ये जो पहला सप्ताह होगा एक जनवरी से सात जनवरी 2022 तक का, ये सात दिन बहुत अच्छे रहने वाले हैं। महत्वपूर्ण लाभ मिलेगा कन्या राशि आपको। विदेश की यात्राएं हो सकती है, विदेश जाने के सपने पूरे होंगे, नए गाड़ी वाहन के सपने पूरे होंगे, घर के सपने पूरे होंगे, पुराने दोस्तों का सहयोग प्राप्त होगा, रिश्तेदारों से संबंध बेहतर होंगे, जीवन साथी के साथ साथ बिजनेस व्यापार बड़े अधिकारियों का सपोर्ट मिलेगा, हर तरफ से आपको कामयाबी प्राप्त होगी। तो चलिए अब कुछ इंपॉर्टेंट उपाय की बात कर लेते हैं जो खास रहेगा। अगर इस सप्ताह करते हैं तो पूरा यानी कि आपके लिए ये सप्ताह ही बेहतर हो जाएगा, साल की शुरुआत और गजब होगी। यानी कि कहा जाए तो बेहतर होगा अगर आप कन्या राशि को विष्णु सहस्त्र स्तोत्र का पाठ करेंगे। कोशिश करें कि गरीब निर्धन को अगर आप मूंग की दाल का दान कर दें किसी कपड़े में डाल करके, और हो सके तो आप शनि, चूंकि शनिवार के दिन से शुरुआत होगी साल की और सप्ताह की, तो आप शनि देव के पीपल के वृक्ष में या शनिदेव के मंदिर में एक सरसों का तेल का दीपक जरूर जलाइए तो बेहतर से बेहतर परिणाम प्राप्त होगा। तो ये था कन्या राशि के जातकों के लिए साप्ताहिक राशिफल एक जनवरी से लेकर सात जनवरी 2022 तक का राशिफल। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय शनिदेव।